हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज हम एक और tarot card reading कर रहे हैं और इसमें देखने की कोशिश करेंगे AAJ RAAT आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, उनकी current feelings आपके लिए क्या रहने वाली हैं। ओके व्यूअर्स, हमेशा की तरह ये रीडिंग general है, collective लेवल पर है, timeless है और सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। आपका जो भी ज़ोडिएक साइन है ये रीडिंग आप सभी के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। आप मेल हैं, फीमेल हैं या फिर आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, ये रीडिंग आप सभी के लिए रहेगी। यहाँ हमारे पास दो कार्ड्स आ गए हैं, इन्हें हमने ले लिया है, रिपनेस एंड कॉन्शियसनेस। ओके, अभी कुछ और कार्ड्स निकालेंगे। जब तक मैं कुछ और कार्ड्स निकाल रही हूँ, आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करते हुए इस रीडिंग को देखें और पॉजिटिव माइंड के साथ देखें। ओके व्यूअर्स, तो यहाँ पर ना हमारे नेक्स्ट कार्ड जो आए हैं वो आए हैं इनर वॉइस सपरेशन। तो ऐसा लगता है कि आप में से ना कोई पर्सन तो है जो अपनी ना ख्वाहिशों को ना अपने दिल में ही रखे हुए था, बता नहीं रहा था अपने पार्टनर को और किसी से भी शेयर नहीं कर रहा था। उसमें कॉन्शियसनेस की कमी हो सकती है, उसके जीवन में खुशियों की कमी हो सकती है। इस वजह से भी उसको लगता था जो भी खुशियाँ अभी उसकी लाइफ में हैं कहीं ये भी ना खो जाएं, किसी की नज़र ना लग जाए। और काफ़ी टाइम तक उस इंसान ने अपनी फीलिंग्स को अपने ही दिल में रखा, अपने पार्टनर से भी शेयर नहीं किया। जो उनके लिए फील करते थे उन्होंने बताया नहीं। ये आपकी एनर्जी हो सकती है या फिर आपके पार्टनर की भी हो सकती है, वाइस वर्सा हो सकती है। ओके व्यूअर्स, जो बाकी सारे हमारे पास कार्ड्स आए हैं वो आए हैं ordinariness, friendliness, sorrow, the lovers. Okay viewers, in cards को देखकर ऐसा ही लगता है कि आपके पर्सन ने ना आपसे काफ़ी सारी चीज़ें हाइड करके रखी। उनको ऐसा लगा कि अपनी फीलिंग्स जब वो आपको बताएंगे तो पता नहीं आप किस तरह से रिएक्ट करेंगे। वो हमेशा ही आपके सामने नॉर्मल से बनने की एक्टिंग करते रहे कि उन्हें आपसे प्यार नहीं है, मतलब उन्होंने झूठ भी नहीं बोला होगा, बट हाँ अपनी फीलिंग्स आपको अच्छे से एक्सप्रेस भी नहीं की होंगी। और इस पर्सन ने कभी भी कन्फेस नहीं किया कि ये आपसे प्यार करते हैं, अपने प्यार को छुपा कर रखा आपसे। बट इस पर्सन की लाइफ में ना बहुत सारा दुख था जिसकी वजह से ये ऐसा करते रहे। इनको ऐसा लगता था कि जिस पर्सन से भी ये प्यार करते हैं वो पर्सन इनसे दूर चला जाता है, उसे ये खो देते हैं। इस बार ये खोना नहीं चाहते थे आपको, इसलिए भी इन्होंने अपनी फीलिंग्स आपसे छुपा कर रखी, आपको बताया नहीं। इन्हें ऐसा लगा आपकी जो फ्रेंडशिप है इनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। ये पर्सन आपको आपकी फ्रेंडशिप को खोना नहीं चाहते थे, इसलिए भी इन्होंने ना अपनी फीलिंग्स आपको बताई नहीं। और अब आकर के इनको ऐसा लगने लगा है कि इन्हें अपने प्यार के बारे में आपको बताना चाहिए कि इन्हें आपसे प्यार होने लगा है, आप इन्हें अच्छे लगने लगे हैं और अब ये अपनी फीलिंग्स को छुपा नहीं पा रहे हैं। कहीं ना कहीं इनके फेस से, इनके हाव भाव से, इनकी बॉडी लैंग्वेज से आप जान ही लेते हैं कि कहीं ना कहीं ये कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। इनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स आती जा रही हैं, ये आप जान चुके हैं। बट ये पर्सन अभी भी अनजान है इस बात से कि आप इसकी फीलिंग्स को जानते हैं। तो ये एक ऐसे ही पर्सन की एनर्जी है जो अपने प्यार का इजहार नहीं कर पाया है आपसे।
अपनी FEELINGS को छुपा कर रखा हुआ है। ये आपके crush हो सकते हैं और ये आपके हस्बैंड हो सकते हैं, आपकी वाइफ हो सकती हैं, जो अपनी FEELINGS को अपने ही दिल में छुपा कर रखती हैं, पूरी तरह से आप पे ज़ाहिर नहीं होने देती हैं। शायद इनको कहीं ना कहीं ऐसा भी लगता होगा अगर इन्होंने आपको बताया कि आपसे बेइंतहा प्यार करते हैं तो कहीं आपके दिमाग ख़राब ना हो जाएं, कहीं आप इनको फॉर ग्रांटेड ना लेना शुरू कर दें। अब ये पर्सन कोई भी हो, आपके हस्बैंड हो, वाइफ हो या फिर आपके crush ही क्यों ना हो, ये पर्सन प्यार तो आपसे करते हैं और आपको बताने के लिए ये खुद को रेडी भी कर रहे हैं। AJ RAAT ये काफ़ी ना सोचने वाले हैं आपके बारे में। इनको ऐसा लगता है कि आप जितने अच्छे इनके दोस्त हैं ना, उतने ही अच्छे लवर भी साबित होंगे। ये आपके साथ एक ऐसा बॉन्ड फील करते हैं जो कभी ना टूटेगा। इन्हें ऐसा लगने लग गया है, अब आप पे इनको ट्रस्ट होने लग गया है कि आप इन्हें छोड़कर नहीं जाएंगे। जिस तरह से पास्ट में इनके साथ सारे ही रिलेशनशिप में ऐसा होता रहा है कि वो इन्हें एक एक करके छोड़कर चले गए हैं, अब इस पर्सन को जो डर था ना थोड़ा-थोड़ा कम होने लग गया है। इसका दर्द भी कम होने लग गया है जब से ये आपसे मिले हैं, आपसे बात करके इनको काफ़ी हल्का-फुल्का सा महसूस होता है। AJ RAAT ये सोचने वाले हैं कि इनके जीवन में भी खुशियाँ आने जा रही हैं, इनके जीवन में भी रिपनेस आने जा रही है, इनके जीवन में भी ना खुशहाली आने जा रही है। ये सोचकर आज बहुत मुतमईन होंगे और चैन की नींद सोने वाले हैं। इन्हें ऐसा लगेगा कि ये अब ना बेफिक्र हो गए हैं, इन्हें एक ऐसा लाइफ पार्टनर मिलने जा रहा है जो इन्हें बहुत सारी खुशियाँ दे सकता है और आपको पाकर इनके जीवन में खुशियों की शुरुआत तो हो ही चुकी है। ओके व्यूवर्स, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.